हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेके आज चुका हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपनी चैनल ट्रीकी मैन पर तो गाइस दिल्ली गोर्मेंट की तरफ से एक बहुत बड़ा इनिशेटिव स्टार्ट किया है free spoken English course launch किया है Cambridge University के साथ मिलके जिसको भी अपनी English बोलना लिखना सीखना है उनके लिए बहुत बड़ा इनिशेटिव मैं कह सकता हूँ इस course में कोई भी इंडोल कर सकता है चाहें आप school student हो, college student हो, working professionals हो, graduate हो, housewife हो याप कुछ भी करते हो अगर आपको अपनी language, English language improve करनी है, तो आपको इस course का फायदा मिलने वाला है पहली बार इस तरीकी का initiative है, जिसमें कहा जा रहा है करीब एक लाख बच्चों का selection होने वाला है कैसे आपको apply करना है, कोन को knowledgeable है, क्या क्या चीज़े आपको जानने की जुरत है सब कुछ इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा इस वीडियो को आप लोग अपने family group में भी share कर सकते हो क्योंकि हर एक family में ऐसा एक ना एक दो बंदे तो होती है जिसको अपनी English language improve करनी होती है अगर आप लोग को इस वीडियो अच्छे लगे एक like जरू कर दीजीगा बात करते हैं कैसे आप लोग इस online course में online नहीं है, कैसे आप लोग को enroll करना है तो वीडियो description में आप लोग को link मिल जाएगा इस course का तो आप लोग इनकी official website पे पहुँच जाओगो दिल्ली Skill and Entrepreneurship University इनकी तरफ से आप लोग के लिए English spoken course लौँच किया है जहां पर आप लोग details देख सकते हो इस course के बारे में इस course को एक short term course का आगया है young professionals इस course में enroll कर सकते हैं जिसको भी अपनी English communication skills, soft skills improve करनी है वो इस course में enroll कर सकते हैं इस course के खतम होने के बाद आप लोग को award दिया जाएगा as a globally accepted certificate आपको मिलेगा दिल्ली Skill and Entrepreneurship University और Cambridge University and Assessment India Private Limited की तरफ से आप लोग को एक certification भी मिलने वाला है यह जैसे course खतम हो जाता है बाकी अगर आप लोग अभी final year में हो या फिर graduates हो और MBA करने की सोच रहे थे बट financial issues के विजसे आप लोग कर नहीं पा रहे थे क्योंकि इंडिया में MBA करना बहुत ज़्यादा costly होता है तो आप लोग को एक और second method में बता देता हूँ आप लोग sunstone पर register कर सकते हो जहां पर 35 plus campuses registered है 25 cities में यहां पर इनका इक different model launch किया गया है specially MBA के लिए पहली बार इस type की कोई company launch कर रही है जहां पर आपको pay after placement model दिया जा रहे जहां पर आपको आपकी salary में से ही course की fees देनी होगी यानि कि आप लोग register आज ही कर सकते हो MBA करना start कर सकते हो उसके बाद आप लोग की MBA खतम हो जाएगी उसके बाद job लगने के बाद आपको आपकी fees देनी होगी इनकी free counseling session के लिए आप लोग आज ही रिजिस्टर कर सकते हो link में आपको video description में दे दूँगा आप लोग check out जरूर करिएगा अब बात करते हैं दिल्ली Skills and Entrepreneurship University के English spoken course के बारे में तो यहाँ पर सबसे पहले इस course में आप लोग को क्या-क्या सीखने को मिलेगा तो आपको training मिलेगी experts के द्वारा अगर आप लोग English बोलना, लिखना, सीखना चाहते हो तो आप लोग के लिए काफी अच्छा है यह course है English communication skills, meetings के लिए, interviews के लिए और other professional interaction के लिए काफी ज़्यदा important है जो कि आप लोग फाइदा ले पाऊगे इस spoken course के बारे में बात करें तो तीन से चार महीने का यह course आप लोग का होने वाला है और यह course आप लोग weekday में भी जोइन कर सकते हो और weekday में भी जोइन कर सकते हो यह आपके उपर depend है आप लोग जब registration करोगे तो आपको बता दिया जाएगा यह जो course है in person mode पे होगा physical mode पे यहापे आपको center दे दिये जाएगे आपके आसपास के वहीं पे जाके आपको course अटेंड करना होगा online नहीं है यह course आप लोग का इस course के application fees की बात करें तो यहाँ पे यह course बिल्कुल free है आप लोग के लिए बट यहाँ पे एक fees मांगी गई है deposit security fees 950 rupees यहाँ पे mention भी किया गया था हमारी जो chief minister है कि यह जो fees especially इसलिए मांगी गई है क्योंकि बहुत सारे बच्चे courses में इंडॉल कर लेते हैं उसके बाद course को attend नहीं करते हैं तो किसी बच्चे की seat waste ना हो इसलिए security deposit मांगी गई है यह जो fees हो आपकी refundable है fully refundable जैसे आप लोग course को complete करोगे आपको यह fees वापीस दे दी जाएगी तो इन short आप लोग को यह course बिल्कुल free में ही मिल रहा है इसके बाद अगर हम बात करें minimum आपको 80% class attendance देनी होगी इस course को complete करने के लिए कौन को ने apply कर सकता है eligibility की बात करें तो अगर आपकी 16 years से 35 years तक है तो आप लोग जोइन कर सकते हो इस course को anyone जिसको भी अपनी English language इंप्रूव करनी है वो जोइन कर सकते है अगर आप 8th class से लेके in future किसी भी class में पढ़ रहे हो तो आप लोग जोइन कर सकते हो अगर आप दिल्ली में रहते हो तो आप लोग जोइन कर सकते हो यहाँ पर how to apply के पूरी detail दी गई है जो कि भी मैं आपको करके भी दिखा दूँगा किस तरीके से apply करना है उससे पहले कुछ important question है आप लोग के लिए जैसे कि यहाँ पर क्या-क्या benefits आपको मिलेंगे आप लोग को English language improve करने के बाद आप लोग के लिए job opportunities भी open हो जाती है बहुत सारी jobs होती है जहाँ पर only English language मांगी गई होती है उसके अलाओ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ और basic से question यहाँ पर अगर आप EWS candidates हो तो आप लोग को जो यह refundable fees है यह भी देने की जुरत नहीं है आप लोग को कोई भी fees नहीं देनी है अगर आपके पास EWS certificate है तो इसके लाओ यहाँ पर weekday कि इसकी timing वगरा भी mention है यहाँ पर दो टाइप से यह batches है weekday में आप free हो तो weekday में join कर सकते हो या फिर weekend पर अगर आप job वगरा करते हो Saturday, Sunday off होता है तो आप लोग उस time पर इन batches को join कर सकते हो इसके लाओ कुछ FAQ questions है जो कि आप लोग अपने हिसाब से देख लीजीगा सारी detail mention है जो भी बच्छे join करना चाहता है अगर हम बात करें रिजिस्टर कैसे करना है इस course के लिए रिजिस्टरिशन प्रोसस में आपको बता जाता हूँ रिजिस्टरिशन के लिए apply ना होगा बटन इस पर आप लोग को click करने है तो आप लोग को इस website पे लिजाए जाए जाएगा जहाँ पे sign up का option आजवागा आप लोग के सामने sign up के option में आप लोग को एक registration form दिया गया इस registration form को आप लोग को fill करना है सबसे पहले आपको अपना first name, last name, mobile number, email id, date of birth, password, confirm password, capture, आपका OTP आएगा mobile पे register ना कर लिजेगा online ही आप लोग को register करना है कहीं भी कोई form वगरा, offline submit नहीं करना आपका registration successful हो जाएगा आपकी mail id पर एक OTP आएगा ये जो OTP है, ये spam folder में चेक करिएगा general folder में receive नहीं हो रहे हैं यहाँ पे आपको एक verification mail आएगा इस पे click करिएगा, उसके बाद आप लोग लोग इन कर पाओगे login करने के बाद आप लोग को एक application form फिल करना होगा इस application form फिल करते हैं, कुछ questions पूछे जा रहे हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ जिसे father name, mother name, relationship, guardian का name भी आपको देना है उसका एप्लिकेट, occupation अगर आप student हो self maker हो या फिर कुछ भी करते हो आपका present address, permanent address आप एड़ाप कर दीजिएगा, save and next कर दीजिएगा उसके बाद कुछ declaration है, इस पर tick कर दीजिएगा उसके बाद आपको अपने एक photo देनी होता है और एक sign देना होता है यह दोनों चीज़ा आप लोग एड़ाप कर दीजिएगा आप लोग जोइन कर सकते हो यहाँ पर timing भी आपको अपने हिसाब से सेट करनी है weekday में जोइन करना है या weekend में उसके बाद आप लोग को next center and time confirmation दिया गया slot की details दी गई है, center का नयम दिया गया जाद अतर जो centers हैं वो दिल्ली government के schools ही है जिनमें आप लोग को यह course deliver किया जा रहा है उसके बाद यहाँ पर payment amount आजाता है 950 रुपीज जो की refundable है जैसे आप course को complete करोगे 3 to 4 weeks के अंडल आप लोग के same bank account में आपको refund कर दी जाएगी यह course तो almost free course है आप लोग के लिए यहाँ पर slot preferences दो और तीन और देनी है आप लोग को जिससे कि अगर आप लोग ने first preference दिया उसमें admission नहीं होता है due to seats नहीं मिलती है आप लोग को तो आप लोग को second preference में admission मिल सकता है तो इस तरीके से आप लोग के fees दे दोगए fees देने के बद आप लोग के इस तरीके का एक admit card बनके आ जाएगा तो आप लोग को इस तरीके से register करना है आपको अगर registration की last date वगरा देखनी है तो आप लोग यहाँ पर इनकी जो FAQ sections मैंने आप लोग को starting में दिखाया था FAQ section में ही आप लोग को यहाँ पर date मिल जाएगी अगस्त की date थी वैसे मैंने चेक की थी 20 अगस्त के आसपास इसकी last date है अप्लाई करने की वह आप लोग चेक कर लीजिएगा अपने हिसाब से यह सारे questions आप लोग के लिए mention है पहले से ही तो इस तरीके से आपको apply करना है इस video में गैस बस इतना ही thank you for watching